हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का आरवेदू ट्यूब में आज मैं क्वेश्चन लेकर करके हूँ यह क्वेश्चन क्लास 9 की मैथ से चेप्टर नुमबर 6 लाइन्स एंड एंगल से लिया गया है यह क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नुमबर 5 है इस देखना चाहते हैं तो मैं वीडियो को दिस्क्रिप्टिन में प्लेइलिस्ट की लिंक देदूंगा आप वहां से जाके वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं देखते हैं क्या पूछा गया है यह क्वेश्चन नुमबर 5 है इन फिगर 6.43 इप पीक्यू प यहां पर हमारा एक्स है एक्सपंट करना और यहां पर वाई है और यां फिरन करना रहां मतलब यह वाला इंगल और यह वाला इंगल है सकता अब यह तो हमें दिया गया है कि प्रपेंडिकुलर्ट टू प्यस्पी क्यू पर्लेल टू एस आर यहां पर राइट करेंगे हम कि एज पी क्यू पर्लेल टू एस आर एंड क्यू आर इज ट्रांस्वर्सल कि अधिक है कि मालनों यह दो लाइन है हमारे पास यहां पर कहीं पर पी है और यहां कहीं पर हमारा क्यू और क्यूसे क्यू आर तो आप ध्यान से पूरा इंगल है इस वाले पूरे एंगल के इक्पास थाएगा होगे कि PQR QRT alternate angle है यह दोनों equal होंगे तो यहां पर लिखेंगे angle PQR is equal to angle QRT इसका region होगा alternate angles ओके आच्छा आपको QRT की value दिया गया है QRT 65 डिग्री तो यहां पर हम 65 डिग्री पुट कर देंगे अब PQR के बारे में देखो यह तो मारा है PQR यहां से से एक और लाइन निकलती है तो यह angle भी है और यह angle भी है दोनों का सम है यानि कि X plus 28 क्या हो जाएगा PQR लोगो PQR में X भी है 28 भी है जापर आप ध्यान से देखो होगे तो X भी है 28 भी है तो PQR के जगा पर हम क्या रख देंगे एक्स प्लस 28 डिग्री ठीक है अब यहां से इस 28 को इधर भीजेंगे तो यह हो जाएगा 65 डिग्री माइनस 28 डिग्री और इधर हो जाएगा X तो आप देखों करेंगे तो कितना मिलेगा यह 5 है और यह 8 है तो यह जाके करी लेगा 15 15-8 7 हो जाएगा और 5 है 5-2 3 हो जाएगा तो X is equal to तो आजाएगा 37 डिग्री कितना आजाएगा 37 डिग्री यह हमारे पास आगया 37 डिग्री कितना आ गया 37 डिग्री अब देखो अब इस वाले ट्रेंगल में पीक्यू एस वाले ट्रेंगल में हम लगा देंगे एंगल सम्ट्रापर्टी कि इन राइट ट्रेंगल P Q S we have angle Q P S plus angle X plus angle Y is equal to 180 degree अब इसका reason होगा sum of angles of a triangle is 180 degree is 180 degree ठीक है तो यहाँ पर देखो क्या होगा X की value में पता है Q P S की value पता है देखो अगर P Q P S पर perpendicular है तो इसका मतलग यहाँ पर कितना degree का angle बन रहा है 90 degree का तो यहाँ पर put कर देंगे 90 degree X की value हमने find क्या है 37 degree और Y हमें find करना है is equal to 180 degree 90 plus 37 हो जाएगा 127 127 degree plus Y is equal to 180 degree अब यह इधर plus है उधर जाके minus हो जाएगा तो उधर ले जाके minus कर देते हैं 127 degree तो देखो Y is equal to कितना हो जाएगा 10 minus 7 3 7 minus 2 5 1 minus 1 0 तो यह आजाएगा हमारे पास 53 degree तो यह हमारे पास Y is equal to कितना आगया 53 degree लेकिन हम से क्या पूचा है X and Y तो यहाँ पर write कर देंगे हम therefore X is equal to 37 degree and Y is equal to 53 degree answer यह हमारे क्या हो जाएगा answer हो जाएगा तो आप चाहो तो इसे write down कर लो या फिर वीडियो को पहुच करके screenshot ले लो तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी share करें अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को भी subscribe करें हम बिलेंगे अगले वीडियो में अगले question के साथ तब तब अगले thank you class